आम और खास में फर्क होता है। अगर एक आम आदमी आ भी करता है तो बदनाम हो जाता है और कोई खास अगर कत्ल भी कर दे तब उसका बाल बाका नहीं होता। वैक्सीनेशन मामले को लेकर आपको brahmdev mandal की वो घटना याद होगी जहां उन्होंने 12 बार वैक्सीन लिया था और पुलिस ने उनके यहां देर रात जो है दबिश दी थी, उनके घर का दरवाजा तोड़कर गिरफ्तार करने की कोशिश की थी। हालांकि वो बुजुर्ग उस वक्त घर में नहीं था, उसे इस बात की भनक लग चुकी थी कि पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर सकती है। उस बुजुर्ग ने यह आरोप लगाया था कि मैंने 12 बार वैक्सीन लिया क्योंकि मुझे वैक्सीन लेने से आराम हो रहा था, तमाम जो दर्द थे वो खत्म हो गए थे, लेकिन जितना दोषी मैं हूं उतना ही दोषी वो वैक्सीन देने वाला स्वास्थ्य कर्मचारी है। लेकिन स्वास्थ्य कर्मचारियों पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही और सिर्फ मेरे ऊपर कार्रवाई हो रही, मेरे साथ अपराधियों जैसा व्यवहार हो रहा है और अगर पुलिस इसी तरीके से काम करती रही तो मैं आत्महत्या कर लूंगा। लेकिन अब खबर ये आई है कि पटना के civil surgeon doctor Vibha Singh पर यह आरोप लग रहा है कि उन्होंने 5 बार वैक्सीन लिया है। दैनिक भास्कर अपने एक पड़ताल में इस बात का खुलासा किया और अब तक 72 घंटे बीत जाने के बाद भी इसको लेकर कोई जांच का रिपोर्ट नहीं आया कि वाकई में क्या पटना के civil surgeon doctor Vibha Singh दोषी हैं या नहीं। अगर 12 बार वैक्सीन लेने के मामले में एक 84 वर्ष के बुजुर्ग पर पुलिस अगर देर रात दबिश करने पहुंचती है तो फिर पटना की civil surgeon doctor Vibha Singh, जिन पर यह आरोप लग रहा है कि उन्होंने 5 बार वैक्सीन लिया, तो फिर अब तक 72 घंटे बीत जाने के बाद भी कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई, जबकि उस बुजुर्ग पर जो है मात्र 12 घंटे के अंदर स्वास्थ्य विभाग ने एफआईआर दर्ज कर दिया था। तो अब ये लगातार सवाल उठ रहा है कि क्या बिहार में एक आम आदमी के लिए अलग कानून है और एक खास आदमी के लिए अलग कानून है। आपको पता होगा मुजफ्फरपुर में डॉक्टरों की लापरवाही से दर्जनों लोगों ने अपने आंखों की रोशनी हमेशा हमेशा के लिए खो दी, लेकिन क्या इस बात को लेकर कोई अपडेट है कि क्या उन डॉक्टर पर कोई कार्रवाई हुई? लेकिन अगर कोई आम आदमी ऐसी गलती कर देता है तब वही स्वास्थ्य विभाग, वही डॉक्टर्स, वही सिविल सर्जन उन पर एफआईआर दर्ज करवाते हैं और पुलिस उनको गिरफ्तार करने पहुंच जाती है। और ये सिर्फ स्वास्थ्य विभाग में नहीं दिख रहा, हर एक मसलों पे दिख रहा है। कई जगह से ऐसी खबरें आती हैं कि अस्पताल में डॉक्टर नहीं होने की वजह से कई परिजनों की मौत हो जाती है। तो क्या कभी ऐसा हुआ है कि उस डॉक्टर पर एफआईआर दर्ज हुआ हो या फिर उनको गिरफ्तार करने के लिए पुलिस ने कभी देर रात दबिश दी हो और दरवाजा तोड़कर गिरफ्तार करने की प्रयास का करने का प्रयास किया हो? और ये सिर्फ स्वास्थ्य विभाग में ही नहीं है, हर एक जगह पर देखने को मिलता है। आपको पता होगा कि आज ही खबर ये आई कि पीएनबी जो पंजाब नेशनल बैंक का, का ब्रांच था, वहां पर कुछ लोग शराब पी रहे थे, यानी बैंक मैनेजर और स्टाफ थे, उनको गिरफ्तार किया गया। लेकिन पटना म्यूजियम के पीछे भवन निर्माण विभाग के कार्यालय से जो है कई खाली शराब की बोतलें मिली थी, वहां के झाड़ी में से 23 खाली शराब की बोतल मिली थी। एक कर्मचारी भी जो है वो गिरफ्तार हुआ था। लेकिन पुलिस ये कहती है कि हम वरीय अधिकारियों के जांच का आदेश का इंतजार कर रहे हैं, उसके बाद हम कोई कार्रवाई करेंगे। और अगले ही दिन एग्जीक्यूटिव इंजीनियर साहब ये कहते हैं कि हमारे यहां से कोई भी कर्मचारी शराब के नशे में गिरफ्तार नहीं हुआ, लेकिन ठीक एक दिन पहले खुद थानेदार ये बताते हैं कि वहां से बबलू नाम का जो कर्मचारी था वो शराब के नशे में गिरफ्तार हुआ है। तो लगातार ये खबरें आती रहती है, आपको बताने की जरूरत नहीं है। आप जहां रहते हैं वहां चारों ओर इस बात को महसूस कर पा रहे होंगे कि एक आम आदमी और एक खास आदमी में फर्क होता है और सरकार ये कानून जो है दोनों के लिए अलग अलग होता है और उस तरीके से उन पर कार्रवाई होती है। तो अब देखने वाली बात होगी कि पटना के civil surgeon doctor Vibha Singh, जिन पर यह आरोप लगा है कि उन्होंने जो है पांच बार कोरोना का वैक्सीन लिया है, तो क्या स्वास्थ्य विभाग के बड़े अधिकारी अपने सिविल सर्जन पर कार्रवाई करने की जहमत उठा पाएंगे? अभी तो बहत्तर घंटे बीतने के बाद, बाद भी कोई रिपोर्ट सामने नहीं आया है, लेकिन हमारी नजरें जो है पूरी खबर पे बनी रहेंगी। जैसे ही इसको लेकर अपडेट आएगा कि जांच में क्या कुछ सामने आता है और क्या उसके बाद डॉक्टर विभा सिंह पर कोई कार्रवाई होती है, अगर नहीं होती है तो फिर यह साफ हो जाएगा कि कानून जो है वो कमजोर और मजबूत लोगों के लिए अलग-अलग है। हमारी नजरें बनी रहेंगी, आप देखते रहें जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।